करने से पहले आपको एक चीज बता देना चाहता हूँ दोस्तो आपका बहुत सरे कोस्ट्चन के बेसिक से मैंने वीडियो बनाया आप लोगोंने बहुत सरे कमेंड किये दोस्तों क्या बता हूँ मेरे जितने भी सब्सक्राइब है उतने भी सब्सक्राइब से मेरे मतलब आधे से भी जादा बहुत बंदी ने मुझको एक कमेंट किया है क्लाब फेक्टरी क्या है क्लाब फेक्टरी से पार्चेस कोई भी चीज पार्चेस करना क्या सही रहेगा या कोई भी कैसा होता है वो कहा का company है और return policy क्या है सारे details मैं पढ़ चुका हूँ और पढ़ने की बाद मुझको ऐसा लगा मैं question का answer नहीं दे पाऊंगा क्योंकि मैंने काभी तक club factory का use नहीं किया था तभी तक तो मैं कैसे आप लोगों को comment का reply दू तो मैंने सोचा यार चलो एक काम कर लेते हैं फटा फट मैं club factory से कुछ भी चीज में purchase कर लेता हो और purchase करने के बाद एक चीज नहीं में 2-4 चीज purchase कर लेता हो एक electronic product purchase कर लूँगा ये beauty product सारे product जो भी कटागोई होता है सारे एक एक करके purchase करूँगा और आने का जो डेली बारी का experience है और जो club factory का customer care का support experience है और return policy जो भी है सारे के सारे में आपके सामने experience करके मेरा जो experience है और fast impression क्या है मैं सारे सच्चाई और club factory कैसा है अच्छा है या good है अच्छा होगा या बुरा होगा वो मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तो चलो मैंने एक काम किया फटा फट आपको वीडियो में एक काम कर देता हूँ सारे details में बता देता हूँ और आपको भी पता चल जाएगा club factory company कैसा है अच्छा है या बूरा है दोस्तो चलो फटा फट जान लेते वीडियो को बीना skip करके पूरा का लाश तक देखना क्यूंकि इंट्रेस्टिंग वीडियो है और इंट्रेस्टिंग टोफिक आपको बताने वाला हो दोस्तो तो आप प्लीज आप ने बंदे हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और पास का बेल आइकन को भी ज प्लाटफोर्म मैं जैसा एमाजन है जिसा फ्लिपकड है जासा स्नैप डिल है जैसा वे था और यहहां पर वधी मिलता है ऑन लाइन मतलब आप कुछ भी प्रोडृट्ट लेना चाहते ओंतो तो प्लाप से जाके आप पर्चेस कर सकते हो एसा भी हो रहा है कुछ दिनों से म कुछ पैसा उनको मिलता है तो मैंने चेक देखा यार हाग क्लाप फेक्टरी एक सही से एक वाइबसाइड है जहां पर ओनलाइन प्रोड़क्स सेल होता है तो मैंने सोचा यार किसी के कुछ किसी भी ट्राइन करने की बीना मैं कैसे दव कर सकता हूँ क्या यह वरीजिनल एक स्काम किया चलो में खूदी भाई कर लेता हो तो मेरे जाएगा मेरा कोई कर लेता हूँ फेर मेरा experience है और कषरी कर सा है जिसना भी सारे कश्ट्मर के साथ कास बाठने वाला दो दोस्तों, फ्राइल कर दो क्योंकि उनको भी जानना है क्या है Club Factory , साहिध आपके लिए इसका पैसा भी बाच सकता है दोस्तो, येस तो देखो क्या है मैंने Club Factory से यूज करना मुबाइल को app application डाउनलड कर लिया क्यों कर लिया आपको मैं first बता देता हूँ मैंने Facebook यूज करता हूँ Facebook यूज करते समय मुझको बहुत सारे Club Factory का add आता है मतलब Facebook का में जो news feed रहता है मैं जब scroll up करता हूँ या scroll down करता हूँ तो बहुत सारे Club Factory का add आता है या बहुत सारे मतलब अच्छा अच्छा product वो उधर पे sold है तो मैंने देखते मुझको भी अच्छा लगा यार Club Factory का कम price में इतना अच्छा product कैसे दे रहा है और Club Factory कहा का company है इंडिया का है या बाहर country का है वो भी बहुत सारे बंदे ने मुझको पूछ लिया है comment पे तो हाँ और Telegram चैनल पे आप जॉइन करना चाते हो मेरा website है वो उधर पे भी जॉइन करना चाते हो और WhatsApp ग्रूप पे जॉइन करना चाते हो तो दोस्तो प्लेस डिस्क लिंक है आप डिस्क्रिप्शन लिंक पे जाके वो जॉइन कर सकते हो सारे के सारे लिंक Facebook पेज का WhatsApp ग्रूप का Telegram चैनल का और website का उधर पे सारे डिस्क्रिप्शन पे लिंक एवेलेबल है दोस्तो जाए ये Social Network पे जाके आप जॉइन करके रखिए Official है दोस्तो First क्या बताना चाता हूं मैं आपको First सुन लिजे बिना बगबग करके Main topic है Club Factory कहा का company है दोस्तो Club Factory कोई Indian company नहीं है दोस्तो Club Factory एक China के company है Yes दोस्तो I hope आप समझ गए हो मतलब India का कुछ भी नहीं है इंडिया का जैसा Amazon भी इंडिया का नहीं है क्योंकि वो भी आभी बाहर का हो गया है तो ऐसे भी company कुछ भी ऐसा भी platform नहीं है e-commerce site जो इंडिया का है लिकिन आपको एक चीज़ बताना चाता हो Flipcard का या Amazon का सारे का return policy और product का पूरा good review है और उसका जो feedback है और उसका जो goodwill है बहुत अच्छा है high rating पे है तो हाँ दोस्तों लिकिन clap factory का क्या है मैंने पार्टेस किया तीनो प्रोड़क्ट मैं एक चीज़ आपको बता देता हो मैंने फास्ट एक पार्टेस किया एक electronic product जो है एक JBL का earphone दोस्तों JBL का एक headphone मैंने order किया जब मैंने देखा मतलब YouTube पे भी एड आ रहा था Facebook पे भी एड आ रहा था एक JBL का मैंने headphone मैंने मंगाया आप देख सकते हो मैंने display पे मैंने 100 कर दिया यह headphone मैंने मंगाया जो price उदर पे 100 पे 100 पे बीच मतलब 300 के अंदर लेकिन मुझको मैं तो सौक हो गया पे 300 के अंदर original JBL का headphone और अधर पे लिखा हुआ है original JBL का headphone 300 पे मिल रहा है मुझको साइद मैंने चोक गया मुझको लगा हो भी सकता है चाइना पे price कम है इंडिया पे price जदा है तो import export पे करते तो साधा price लगता है तो मैंने सोचा यार साइद ऐसे भी हो सकता है चाइना का website है चाइना से आएगा तो थोड़ा time लगएगा फिर भी मैं accept कलनोंगा लेकिन कम price में मिल रहा है तो इंडियान कस्टमान को और क्या चाहिए कम price में जहां पे मिलता है वो एमाजन पे भी लिश्ट था तो मुझको लगा 300 के अंदर जेबियर के headphone club factory कैसे दे रहा है तो मैंने चलो एक बार purchase कर लेता हो फिर तो return to return का लपड़ा तो रहे गई return भी है 9 days के अंदर आप return भी कर सकते हो ऐसे भी लिखा हुआ है club factory का website पे तुरंद मैंने order कर दिया telephone delivery मेरे pin code पे या मेरे account पे available नहीं था मुझको ऐसा लग रहा है club factory पे COD available नहीं है तो जो भी है है की नहीं है आप एक बार जाके चेक कर लिजे लिकिन मैं आप चेक करने से पहले वीडियो को लाश्ट तक देख लेना क्योंकि एसे भी जानकर या आपको मिलने वाला है जो आप शॉकिंग हो जाओगे दोस्तों फिर मैंने वह JBL का earphone मंगा लिया है आने के बाद जब मेरे पास delivery होआ 5 दिन के बाद मतलब 5 दे मुझको लगा एक ecom express courier वाला मेरे घर पे वह delivery हो गया एक बाद मैंने सेल ब्रोकें किया वह पूरा के पूरा स्टील बॉक्स था सेल ब्रोकें करने के बाद जब मैंने JBL का earphone में जब ओपें किया देखा मैंने हाँ JBL का earphone है मैं चाहूँ तो मैं order ID description पर दे सकता हूँ मैं दे दूंगा आप जाके एक बाद चेक कर लेना यही मेरा order ID है लिकिन मैं सोच रहा हूँ order ID देने से कोई भी फाइदा नहीं होगा क्योंकि JBL का यारफोन बोलो इतना कम price पर एक चीज आपको नोट करना है दोस्तों Amazon Flipkart वो भी चाता है मेरे मैं कम price पर दूँ क्योंकि मेरे साथ मतला मेरे Amazon कम price पर देगा तो Amazon के पर ज्यादा customer आएगा फ्लिपकर कम price पर देगा तो ज्यादा price उनका भी ज्यादा customer बाड़ेगा लेकिन जो price से ज्यादा कम नहीं कर सकते है एक level rate आई उससे ज्यादा नहीं कम कर सकते तो वो क्यों आएगा तो यह है फंडा जो Amazon Flipkart पर मिरता है सारे तो बहुत सारे एक साथ लिस डेता है लेकिन हां सारे तो अरिजियाल होगा ऐसा कोई भी मतलब गैरेंटी नहीं है या सारे अरिजियाल होगा ऐसे भी गैरेंटी नहीं है लेकिन आवा जुना फ्लिपकर पर ज्यादा तर औरिजियाल प्रोड़ाट्ट मिरता है दोस्तों लेकिन club factory पर मुझको एक पार्चस पार्चस मे यह पंदरा दिन हो गया है और रीटान कर दिया मैंने रीटान भी सक्सेस्फूल हो गया लेकिन उसका रीपन अभी तक नहीं आया है वो पेंडिंग पेंटिंग पहां कुझकि अंडर वेरिफिक्सन होगा प्रोड़ाट को seller ने जो seller ने भेजाए वो वेरिपिक्सन करेगा स क्या होता है एमाजोन और फिलिपकार पे आप स्वपिंग करते हो तो साथ दिन के अंदर आपका एकाउंट पे रिफांड मिल जाता है दोस्तो एही था क्लाप फेक्ट्री का मेरा फ़र्स्ट पार्चेस और फ़र्स्ट एक्स्पियेंस सेगेंड मैंने पार्चेस किया एक टै आपकाईगर लता हूँ क्या मेरा दोस्तों के साथ एक्स्पियेंस भी हो जाएगा और सारे जो भी मेरे यूट्वर का जो सब्सक्राइब है वो सारे भी कमेंट कर लिया है उनको भी रिपले देने के लिए वीडियो भी बंज जाएगा तो दोस्तों मैंने क्या किया एक पा लगाना था और मैने क्या किया हुआ है करने के बाद मुझको का पैसा मेंने डाल दिया दोनों को पैसा क्या हूआ एक रिसीब हुआ एक रिसीब नहीं हुआ मतलब सेलार ने मुझे को क्या किया प्लाफ फेक्टरी ने सौरी सेलार को दोस्त दे के कोई भी फाइदा नहीं है प्लाफ फेक्टरी का यह लफडा है प्लाफ फेक्टरी को मैं बताना चाता हूँ प्लाफ खेकेरी को मुझको क्या किया है एक टैमपर ग्लास मुझको इट किया है और एक जमी लेकिन एक भेजाए और एक कहा गया और एक टेमपर्डवास नहीं था दोस्तो और दोनों का पैसा वो मुझसे ले लिया मैंने जब कंप्लेन किया तो मुझको बोला गया सर यह नॉन रिटरनेबल प्रोड़ेट है रिटरन नहीं होगा तो मैंने बोला रिटरन नहीं होगा त किया और होने का बाद पूरे की पूरी उसने मेरे इस मैरे कंपलेंट लिया गी दोनों का पैसा दिया मुझको एक भेजा बो भी ब्रोकेन मतलब अब एक आईटेाम्न चोबी दूसरे बार । तरब से फेक हो गया, तिसरा मैंने क्या किया, मेरे एक चाइना का एक मोबाइल मैंने मंगाया था, आप चाहे तो मेरे डिस्क्रिप्शन पर मैं लिंक दे दूँगा, यूमीडी जी A5 प्रो का एक मैंने मोबाइल अंबोक्सिंग भी किया है, मैंने डायेट आली बावा से मैं ने मंगाया था मॉबाइल, तो मैंने क्या क्या क्लाफ हेक्टरी पर सच किया, देखा हाँ, क्लाफ हेक्टरी से ओडर कर दिया, एक नहीं मैंने डो चाहिए नखडीन पड़ेगा, लिकिन मैंने दो पीस से प्रणाग आया दो पीस तो टेंपराइबस मेरे पास आया लेकिन दो पीस मेरे हैंड सेट का नहीं एक कौन सा ओपू का हैंड सेट पर भेज दिया ओपो का अपका डिस्क्रिशन मतलब वीडियो के अंदर मैं स्वो कर देता हूँ और सारे के सारे ओडर आईडी मैं डिस्क्रिशन पर दे दूंगा आप चेक कर लेना कोई भी वी फिक बाग नहीं बता रहा हूँ दोस्तों क्योंकि मेरे पास आया है मेरे साथ ऐसा हुआ है इसलिए मैं बता रहा हूँ दोस्तों मैं क्यों इदना ट्राइ किया मैं कभी भी वह आन एकसेसरी जिदने भी वह आयप साइड है मैं पूरा का पूरा एबोट करता हूँ लेकिन आप लोगों का क्या एंसर देने के लिए मुझको यूज करना पड़ा और मैंने पार्चेस किया मैंने सा सारे के सारे मेरे चुना लग गया और जो टेंपर को भी नौट रिटन पर पॉटक है उसे पर रिटन नहीं है ना रिफ्यान है ना कुछ में क्या करूं मेरे मोबाइल पर नहीं लाए तो मैंने बोला में यूज नहीं कर पांग उसने बोला आपका मची है आप फेक सकते हो जा पर जाब कर सकते हो लेकिए पैसा आपको तो नहीं मिलेगा भाईया आपका तो पैसा लूट गया तो हां दोस्तो न कि क्यूपा और कॉछ कर पाएगा ना आप सोच रहे हो यह customer care पे call करके बात करूंगा आपको पता है चाइना का है और चाइना का है वो इंडिया पे और करता है सारे ग्लोबल करता है इतना मतलब बूरा फीड़ेक है आप गूगल पर जाके साच करोगे तो बहुत कम रेटिंग है और दूसरा दोस्तों जो उसका कुछ चार्जेबल नंबर है वह बन्दा आपका call रिसीप कर लेगा रिसीप करने के बाद आप जब बोलोगे आपके concern जो आपका problem हुआ है वो problem आप बताने के बाद वो बोलेगा ठीक है सर में हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे आपको चार्ट के दुवारा आपसे बात करना पड़ेगा customer care के तरब से मतलब चार्ट पर आप बात करोगे वो उस पर इंग्लिस लेंग्वेज है जो इंग्लिस दिनको नहीं आता उस पर बूरा तरीके से फास जाओगे तो आपको पैसा पूरा पूरा चला जाएगा फिर भी चार्ट करके आप बात कर लोगे चार्ट करके बात करने के बाद आपको यह नहीं रिजर्ट होगा यही था अज क्लाफ एक चीज़ बताने वाला हूँ आपका फास्ट जो 10-15 कुस्चान आपको बताने वाला हूँ तो क्लाफ फेक्टरी एक चाइना कंपानी है ना कोई इंडियन कंपानी है क्लाफ फेक्टरी तीसरा कुश्चन है क्लाफ फेक्टरी किया कहा कहा पे वो एलाव हर्त होता है ग्लोबाल यह अबस्ता है जो में एक फैक्टरी डॉट कॉम सारे ग्लोबाल पर चलता है और ग्लाफखक्षेटरी का रेटिंग क्या है दोस्तो तो एकडम है एक अबस्तार क्लास का रिटंड पोलिश है बस वीडियो एई था आज है जो सारे मैंने ओडर मैंने पाते थे सके सारे मैंने भीडियो के तरफ से आपको दिखा दिया, वीडियो के द्वारा, और दोस्तों आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं, आपने सायद बहुत सारी link, बहुत सारी link रिसिप किया है, कि कोई फोरड कर देता है, कोई भी क्लाफ फेक्टरी का, सारे को वह वीडियो का link share कर दो या वीडियो share कर दो क्योंकि उनको भी जानना है Club Factory क्या है साइध उनको भी एक कुछ भी product का भी चुना लग सकता है किसी की पैसा चुना लग सकता है दोस्तो तो प्लिस आप Club Factory यूज करना चाहते हो आली एक्स्प्रेस आली वावा से purchase कर सकते हो हमें और एक चीज बताना चाहता हो banggood से भी एक बार check कर सकते हो क्योंकि banggood भी अच्छा है तो भी वह भी check कर सकते हो लेकिन Club Factory से दूर रहो दोस्तो ebay बहुत अच्छा है ebay भी आप ebay.in था वो बंद हो गया वो 2018 पे बंद हो गया लेकिन आप ebay यूज करना चाहते हो ebay.com है वो globally है उसमें भी जाके आप देख सकते हो amazon.com है उदर पे जाके भी देख सकते हो लेकिन प्लीज दोस्तो आप Club Factory मत यूज करो दोस्तो बस यही था आज का वीडियो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज दोस्तो लाइक कर देना सारे दोस्तों के साथ वीडियो सेर कर देना क्योंकि Flipcard Amazon यही अच्छा है सारे जो मैंने नाम बताए वो ही अच्छा है ना Club Factory अच्छा है Club Factory यूजर को सारे को वीडियो सेर कर दो दोस्तों प्लीज वीडियो का अच्छा लगे तो लाइक कर देना और जो भी कुश्चान है अभी भी प्लीज कमेंट सेक्षेन पे पूछ लेना दोस्तों आगले वीडियो पे मिलते हैं तब तक के लिए जाई हिंद भाव